जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dabang classes पर। तो दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं MPGK test सीरीज में MP patwari exam, MP forest exam, MP police constable और mp si जैसे एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए MPGK के महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आपके एग्जाम में जरूर पूछे जाएंगे। तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहें जिससे कि आपका भी MPGK बिल्कुल कंप्लीट हो सके। तो देखते हैं यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया है। तो फर्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है, चंदेरी के पास 15वीं सदी में निर्मित पुराने मदरसे को किस रूप में जाना जाता है? तो दिए गए ऑप्शंस में से आप लोगों को इसका राइट आंसर बताना है। इसका जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट, उजर के रूप में जाना जाता है। चंदेरी के पास 15वीं सदी में निर्मित पुराने मदरसे को उजर के रूप में जाना जाता है। चंदेरी बेतवा नदी के किनारे स्थित नगर है। बेतवा को प्रदूषण के आधार पर मध्य प्रदेश की गंगा भी कहा जाता है। और चंदेरी शहर जो है यह साड़ियों पे कलाकृतियों के लिए विश्व प्रसिद्ध है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहां पर आप लोगों से क्या पूछा गया है, इनमें से कौन सी अलीराजपुर की एक प्रमुख जनजाति है? चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया इनमें से कौन सी एक अलीराजपुर जिले की प्रमुख जनजाति है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का option number second, Bhilala. Bhilala जो है यह अलीराजपुर की एक प्रमुख जनजाति है। मध्य प्रदेश में टोटल 43 अनुसूचित जनजातियां पाई जाती हैं, जिनमें से भील एवं भिलाला जनजातियों की जनसंख्या सर्वाधिक है। मध्य प्रदेश की जो सबसे बड़ी जनजाति है वह भील जनजाति है और मध्य प्रदेश की जो सबसे छोटी जनजाति है वह कमार जनजाति है, जो कि मध्य प्रदेश के सीधी जिले में पाई जाती है। और यहां पर ये जो भिलाला है यह स्वयं को महाराणा प्रताप का वंशज मानते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं यहां पर क्या पूछा जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है, भारतीय स्वतंत्रता के तुरंत बाद अलीराजपुर किस राज्य का हिस्सा बन गया था? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, मध्य भारत, भिंड भारत, भोपाल या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हुआ है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, मध्य भारत। भारतीय स्वतंत्रता के तुरंत बाद अलीराजपुर जो है यह मध्य भारत का हिस्सा बन गया था। अलीराजपुर मध्य प्रदेश का सबसे कम साक्षर जिला है। इसकी जो लिटरेसी रेट है यह सैंतीस दशमलव तीन, अ, सैंतीस दशमलव दो प्रतिशत है। अलीराजपुर जो है यह सत्रह मई दो हजार आठ, सत्रह मई दो हजार आठ को झाबुआ से अलग होकर मध्य प्रदेश राज्य का नया जिला बना था। इसकी सीमाएं जो हैं गुजरात और महाराष्ट्र राज्य को छूती हैं। अलीराजपुर को मध्य प्रदेश के चेरापूंजी के रूप में भी जाना जाता है। अलीराजपुर जो है यह मध्य प्रदेश का सबसे पश्चिमी जिला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपसे क्या पूछा जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है, भोपाल में हिंदी ग्रंथ एकेडमी या हिंदी ग्रंथ अकादमी की स्थापना कब की गई थी? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सेकंड, वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में प्रदेश की राजधानी भोपाल में हिंदी ग्रंथ अकादमी की स्थापना की गई थी।
आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों, यदि आप लोगों ने MPGK की अभी तक 1250 प्लस बेस्ट MCQ की pdf फाइल download नहीं की है तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करके इस pdf को जरूर download कर लें। इस pdf फाइल में हमने व्यापम द्वारा 2015 से लेकर 2022 तक जितने भी जीके के क्वेश्चन, mp gk के क्वेश्चन पूछे गए हैं उन सभी को शामिल किया है। साथ ही साथ mp gk के जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं, जैसे कि मध्य प्रदेश का इतिहास, मध्य प्रदेश की जलवायु, मध्य प्रदेश की राजनीतिक व्यवस्था, मध्य प्रदेश की जनजातियां, मध्य प्रदेश की नदियां, मध्य प्रदेश के जो खेल त्योहार उत्सव होते हैं, मध्य प्रदेश के जो चर्चित व्यक्ति हैं, मध्य प्रदेश के जो खेल होते हैं, ट्रॉफीज होती हैं, एवं अदर जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं मध्य प्रदेश जीके से, उन सभी को हमने इसमें शामिल किया है, जिससे कि आप लोगों का जो mp gk बिल्कुल कंप्लीट हो पाएगा और आप अपनी शिफ्ट में पूछे गए mp gk के सभी क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे। तो तुरंत pdf को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करके download करें और अपनी तैयारी को और बेहतर करें। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है, प्राचीन शहर उज्जैन किस नदी के तट पर स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है ना दोस्तों, वह होगा आपका ऑप्शन नंबर तीन, क्षिप्रा नदी के तट पर। प्राचीन शहर उज्जैन जो है यह क्षिप्रा नदी के तट पर स्थित है। उज्जैन के प्रसिद्ध महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग जो है यह क्षिप्रा नदी के तट पर ही स्थित है। क्षिप्रा नदी का उद्गम इंदौर जिले के काकरी वर्डी पहाड़ी से होता है। इस नदी को मालवा की गंगा के नाम से भी जाना जाता है। तो यदि आपसे पूछा जाए किस नदी को मालवा की गंगा के नाम से जाना जाता है, तब आपका आंसर क्या होगा? क्षिप्रा नदी को मालवा की गंगा के नाम से जाना जाता है। और ये जो उज्जैन है इसे मध्य प्रदेश की धार्मिक नगरी और संस्कृति नगरी के रूप में भी जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर आपसे पूछा गया है, मध्य प्रदेश में निम्नलिखित इमारतों में से किसमें वास्तुकला के लिए आगा खां पुरस्कार जीता है? चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया इनमें से कौन सी ऐसी इमारत है जिसने वास्तुकला के लिए आगा खां पुरस्कार जीता है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर तीन, विधान भवन। मध्य प्रदेश का जो विधान भवन है इसने वास्तुकला के लिए आगा खां पुरस्कार जीता है। यह आपको अच्छे से याद होना चाहिए। श्यामला हिल्स पर स्थित इस भवन को, कहां स्थित है विधान भवन? श्यामला हिल्स पर। इस भवन का जो डिजाइन है यह प्रसिद्ध वास्तुकार चार्ल्स कोरिया के द्वारा तैयार किया गया था। इस भवन का नाम इंदिरा गांधी विधानसभा भवन रखा गया है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर आपसे क्या पूछा गया है, सीहोर किन नदियों के संगम पर स्थित है? चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया है जो सीहोर शहर है या किन नदियों के संगम पर स्थित है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सेकेंड, सिवान और लतिया। सीहोर शहर जो है यह सिवान और लतिया नदियों के संगम पर स्थित है। सीहोर जिले में प्रसिद्ध सलकनपुर मेला लगता है तथा रेलवे स्लीपर बनाने का जो कारखाना है ना यह सीहोर जिले के बुदनी में ही स्थित है। और यह कांस्टेबल एग्जाम और पटवारी एग्जाम 2017 में पूछा गया प्रश्न है कि मध्य प्रदेश में जो स्लीपर बनाने का कारखाना है, कहाँ स्थित है? तब आपका आंसर होगा सीहोर जिले के बुदनी में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपसे क्या पूछा गया है, उस राजा का नाम बताएं जिसने पन्ना शहर की स्थापना की थी। वेरी वेरी आईएमपी क्वेश्चन, आपसे ये क्वेश्चन थोड़ा सा घुमाकर भी पूछा जा सकता है। ऐसा पूछा जा सकता है कि पन्ना राजवंश की स्थापना किसने की थी, तब आपका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका जो दोनों का राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर तीन, महाराजा छत्रसाल ने। महाराजा छत्रसाल ने पन्ना राजवंश या पन्ना शहर की स्थापना की थी। पन्ना जो है भारत में सर्वाधिक हीरो उत्पादन के कारण जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है हिंडोला महल कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सेकंड, मांडू में। हिंडोला महल कहाँ स्थित है? मांडू में स्थित है। इसका निर्माण होशंग शाह ने करवाया था। मांडू जो है धार जिले में स्थित है। इसे सिटी ऑफ जॉय, आनंद नगरी या करीमाबाग शहर, मांडवगढ़ इत्यादि नामों से जाना जाता है। मांडू में हिंडोला महल के अतिरिक्त जहांगीर महल, दाई का महल और साथ ही साथ होशंग शाह का मकबरा, रानी रूपमती महल और बाज बहादुर महल इत्यादि दर्शनीय स्थल हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आप लोगों से क्या पूछा जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है चंबल की घाटी में अटेर दुर्ग किसके द्वारा निर्मित किया गया था? अटेर दुर्ग का निर्माण जो है चंबल घाटी में किसके द्वारा कराया गया? तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सेकंड, भदौरिया के द्वारा। इसका निर्माण भदौरिया राजा बदन सिंह ने सोलह में करवाया था। ठीक है, ये आपको याद रखना, अटेर दुर्ग का निर्माण जो है भदौरिया राजवंश के राजा बदन सिंह के द्वारा सोलह में शुरू कराया गया था। कब शुरू कराया गया? सोलह में। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर आपसे पूछा है मध्य प्रदेश में सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह काफी इंपॉर्टेंट है, आप लोगों के हाल ही में जो कांस्टेबल एग्जाम 2022 कंडक्ट कराए गए इसमें पूछा गया है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, धूपगढ़ शिखर। मध्य प्रदेश का जो सबसे ऊंचा शिखर है यह होशंगाबाद जिले में सतपुड़ा श्रेणी में पर स्थित सबसे ऊंचा पर्वत शिखर धूपगढ़ शिखर है, जिसकी ऊंचाई है 1350 मीटर और यह सतपुड़ा श्रेणी की सर्वोच्च चोटी है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपसे क्या पूछा है, Indian Institute of Soybean Research किस शहर में स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट, इंदौर शहर में। Indian Institute of Soybean Research जो है मध्य प्रदेश के इंदौर शहर में स्थित है। मध्य प्रदेश सोयाबीन का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। सोयाबीन खरीफ मौसम की तिलहनी फसल है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपसे क्या पूछा जा रहा है। क्वेश्चन में बोला है मध्य प्रदेश में पहला व्हाइट टाइगर सफारी कहां शुरू किया गया था? चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया है मध्य प्रदेश का पहला व्हाइट टाइगर सफारी कहां शुरू किया गया था?
राइट आंसर होगा option number first Mukundpur Satna में। मध्य प्रदेश का पहला व्हाइट टाइगर सफारी जो है यह मुकुंदपुर सतना में शुरू किया गया था। और मध्य प्रदेश में जो व्हाइट टाइगर है ना दोस्तों, ये कहाँ पाए जाते हैं? अगर आपसे ऐसा क्वेश्चन आता है तब आपका आंसर होगा रीवा में पाए जाते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपसे क्या पूछा जा रहा है, किस सम्राट के लिए कहा जाता है कि उसने अपनी सेना के लिए शिवपुरी से हाथियों को लिया था? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट अकबर ने। यदि आप लोगों ने हमारा जो आपका नेशनल पार्क से संबंधित हमने आपको क्वेश्चन कराए थे दोस्तों, अगर उसे देखा होगा तो आप इसका आंसर आसानी से कर पाए होंगे। यदि आपने नहीं देखा है तो टॉपिक वाइज MPGK के सारे बेस्ट क्वेश्चन देखने के लिए आप चैनल की प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं, जहां पर MP patwari, MP forest constable exam, SI exam, इन सभी के लिए अलग अलग प्लेलिस्ट बना दी गई है। आने वाले सारे एग्जाम्स की प्रिपरेशन आपको कराई जा रही है। तो तुरंत वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके प्लेलिस्ट जरूर चेक करें, जिससे आपकी प्रिपरेशन और बेहतर हो पाएगी। तो यहाँ पर पूछ, आ, क्वेश्चन पूछा गया था कि किस सम्राट ने, तो राइट आंसर होगा सम्राट अकबर ने अपनी सेना के लिए शिवपुरी से हाथियों को लिया था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आपसे पूछा गया है, मंदसौर जिले में पाए गए यशोवर्मन का जो विजय स्तंभ है ये कहाँ स्थित है? बताइए मंदसौर में कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट सोंधनी में। यशोवर्मन का जो विजय स्तंभ है यह मंदसौर जिले के सोंधनी में स्थित है। यशोवर्मन का संबंध ओलिकर वंश से था। यह भी याद रखना है कि यशोवर्मन का संबंध किससे था, तो ओलिकर वंश से था। यह आपको याद रहना चाहिए। यशोवर्मन का विजय स्तंभ जो है मंदसौर के सोंधनी से पाया गया। मंदसौर जिले की बात कर ली जाए तो मंदसौर जिला जो है यह अफीम उत्पादन में मध्य प्रदेश में प्रथम स्थान पर है और मंदसौर जिले में शिवना नदी के तट पर पशुपतिनाथ मंदिर भी स्थित है। तो आपसे यह क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है कि मध्य प्रदेश में जो पशुपतिनाथ मंदिर स्थित है किस नदी के तट पर स्थित है, तब आपका आंसर होगा शिवना नदी के तट पर स्थित है। और इस पशुपतिनाथ मंदिर की तुलना नेपाल के पशुपतिनाथ मंदिर से की जाती है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपसे क्या पूछा जा रहा है, तो यहां पर आपसे बोला गया है पूर्व भोपाल राज्य का पहला सिंचाई टैंक पलाकमती कहां स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है ना दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट रायसेन जिले में। पूर्व भोपाल राज्य का पहला सिंचाई टैंक पलाकमती रायसेन में स्थित है। यह आप लोगों को काफी अच्छे से याद रखना है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपसे क्या पूछा है, मध्य प्रदेश का सबसे अधिक आबादी वाला शहर कौन सा है? सबसे अधिक आबादी वाला शहर, तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का option number second Indore. Indore जो है यह मध्य प्रदेश राज्य का सबसे अधिक आबादी वाला शहर है और इंदौर मध्य प्रदेश राज्य का सबसे अधिक आबादी वाला संभाग भी है। यह भी आप लोगों को याद रखना है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर आपसे पूछा गया है, भारत के 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक कहां स्थित है? जलेश्वर, महाकालेश्वर, योगेश्वर या मुक्तेश्वर में? तो इसका जो राइट आंसर है ना दोस्तों वह क्या होगा? करेक्ट आंसर होने वाला ऑप्शन नंबर सेकंड महाकालेश्वर में।
भारत के 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक महाकालेश्वर में स्थित है। महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग उज्जैन में क्षिप्रा नदी के तट पर स्थित है। यहाँ पर क्षिप्रा नदी के तट पर प्रत्येक 12 वर्षों के अंतराल पर कुंभ मेले का आयोजन भी किया जाता है, जो कि मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा मेला है। और हाल ही में जो कांस्टेबल एग्जाम 2022 में कंडक्ट कराए गए उसमें पूछा गया था कि मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा मेला कौन सा होता है, तब आपका आंसर होगा कुंभ मेला, जो कि उज्जैन में लगता है। यह आपको काफी अच्छे से याद होना चाहिए। मध्य प्रदेश में भारत के टोटल 12 ज्योतिर्लिंगों में से दो स्थित हैं। पहला है उज्जैन में क्षिप्रा नदी के तट पर महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग और दूसरा है खंडवा जिले के ओमकारेश्वर में नर्मदा नदी के तट पर स्थित ओमकारेश्वर ममलेश्वर ज्योतिर्लिंग। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपसे क्या पूछा गया है, बगदरा वन्य जीव अभ्यारण्य की स्थापना कब हुई थी? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर चार, वर्ष 1978 में। बगदरा वन्य जीव अभ्यारण्य की स्थापना वर्ष 1978 में हुई थी। यह अभ्यारण्य जो है यह सीधी जिले में स्थित है। कहाँ स्थित है दोस्तों? सीधी जिले में स्थित है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है प्रदेश में एल्कलाइड कारखाना कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह आपको जल्दी से बताना है। यह क्वेश्चन जो है ना आप लोगों के कांस्टेबल एग्जाम 2022 में पूछा गया है और जो टॉपिक वाइज हम लोग आप लोगों को MPGK करा रहे हैं, यदि आपने उन वीडियोस को देखा है तो आप इसका आंसर आसानी से कर पाएंगे। तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट नीमच। नीमच जिले में प्रसिद्ध एल्कलाइड कारखाना स्थित है। मध्य प्रदेश में जो नीमच जिला है यह अफीम उत्पादन में मध्य प्रदेश राज्य में दूसरे स्थान पर आता है और अफीम उत्पादन में प्रथम स्थान पर कौन सा आता है? मंदसौर आता है, जो कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए क्या पूछा जा रहा है, दमोह में पहाड़ी किला कहां स्थित है? क्या पूछा गया है, दमोह में पहाड़ी किला कहां स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट सिंगौरगढ़ में। दमोह में पहाड़ी किला सिंगौरगढ़ में स्थित है। दमोह जिला सागर संभाग के अंतर्गत आता है। यह भी पूछा जा सकता है कि किस संभाग के अंतर्गत आता है, तब आपका आंसर होगा सागर संभाग के अंतर्गत आता है। दमोह जिले में गुप्तकालीन एवं कलचुरी वंश के शासन के सबूत मिले हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहां पर आपसे क्या पूछा है, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय जनजाति विश्वविद्यालय कहां स्थित है? इंदिरा गांधी राष्ट्रीय जनजाति विश्वविद्यालय कहां स्थित है? तो राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर तीन अमरकंटक में स्थित है। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय जनजाति विश्वविद्यालय अमरकंटक में स्थित है और यह मध्य प्रदेश का दूसरा केंद्रीय विश्वविद्यालय है। दूसरा केंद्रीय विश्वविद्यालय। मध्य प्रदेश में टोटल दो केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं, जिनमें से पहला है हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय जो सागर में स्थित है और दूसरा है इंदिरा गांधी राष्ट्रीय जनजाति विश्वविद्यालय जो कि अमरकंटक में स्थित है। यह भी आपको याद रखना है। अमरकंटक से ही मध्य प्रदेश की जीवन रेखा कही जाने वाली नर्मदा नदी का उद्गम होता है। नर्मदा नदी की जो टोटल लंबाई है वो कितनी है? तो 1312 किलोमीटर है। मध्य प्रदेश में इसकी लंबाई 1077 किलोमीटर है। इसे मध्य प्रदेश और गुजरात दोनों ही राज्यों की जीवन रेखा कहा जाता है। अमरकंटक में ही नर्मदा नदी पर प्रसिद्ध कपिलधारा जलप्रपात स्थित है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपसे क्या पूछा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे बोला गया है सरदार सरोवर बांध किस नदी पर बनाया गया है। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और पूछा गया है सरदार सरोवर बांध जो है किस नदी पर बनाया गया, तो राइट आंसर इसका होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सेकंड, नर्मदा नदी पर बनाया गया है। सरदार सरोवर बांध जो है यह नर्मदा नदी पर गुजरात में बनाया गया है। यह नर्मदा नदी पर बना सबसे बड़ा बांध है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों यदि आप लोगों को एमपी गवर्नमेंट के किसी भी एग्जाम जैसे कि mp patwari exam 2017, mp forest exam 2017, jail प्रहरी एग्जाम 2018, कांस्टेबल एग्जाम 2016, 2017, 2022, mp si exam 2016, 2017, इन सभी एग्जाम्स के प्रीवियस ईयर पेपर के फुल सॉल्यूशन देखना है, जिनके maths, reasoning, GK GS, MPGK, science, इन सभी के फुल सॉल्यूशन और साथ ही साथ mp si exam के या mp forest एग्जाम और पटवारी एग्जाम की जो हिंदी है इसका भी फुल सॉल्यूशन देखना है तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, जहां पर प्रीवियस ईयर पेपर के साथ साथ आने वाले 2023 में जो एग्जाम है आप लोगों के, उनके लिए भी प्लेलिस्ट अलग से बना दी गई है, जहां पर आप लोगों को डेली वीडियोस प्रोवाइड कराए जा रहे हैं, जिससे कि आपकी प्रिपरेशन और बेहतर हो पाएगी। तो फटाफट वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके प्लेलिस्ट जरूर चेक करें, जिससे आपकी प्रिपरेशन और बेहतर हो पाए और आप लोगों का भी सिलेक्शन हो पाए। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या बोला है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला है बाघ की गुफाएं किस जिले में स्थित है। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया बाघ की गुफाएं किस जिले में स्थित है। हाल ही में कांस्टेबल एग्जाम 2022 में पूछा गया प्रश्न है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह होगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट, धार जिले में। बाघ की गुफाएं जो है यह धार जिले में बाघिन नदी के तट पर स्थित है। यह भी याद रखना है, बाघिन नदी के तट पर स्थित होने के नाम ही इनका नाम बाघ की गुफाएं रखा गया है। इन गुफाओं का संबंध जो है बौद्ध धर्म से है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और यह जो बाघिन नदी के तट पर स्थित बाघ गुफाएं हैं इसमें गुप्तकालीन चित्रकलाएं बनी हुई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यहां पर आपसे पूछा गया है मध्य प्रदेश में पहला जलाभिषेक अभियान किस वर्ष में प्रारंभ किया गया था। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर तीन, वर्ष 2015 में। मध्य प्रदेश में पहला जलाभिषेक अभियान जो है यह वर्ष 2015 में प्रारंभ किया गया था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है दमोह जिले में स्थित जागेश्वर नाथ मंदिर कहाँ स्थित है। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया है दमोह जिले में स्थित जागेश्वर नाथ मंदिर कहाँ स्थित है। तो राइट आंसर इसका होने वाला है दोस्तों ऑप्शन नंबर फर्स्ट, बांदकपुर में। दमोह जिले में स्थित जागेश्वर नाथ मंदिर जो है दमोह जिले के बांदकपुर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है मध्य प्रदेश में स्थित सिन्हारा गुफाएं निम्नलिखित में से कहां स्थित है। सिन्हारा की गुफाएं जो है कहां स्थित है आपसे पूछा जा रहा है। राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर तीन, अनूपपुर में। अनूपपुर जिले से ही नर्मदा नदी का उद्गम होता है, क्योंकि अमरकंटक जो है वह अनूपपुर जिले में ही स्थित है और यहाँ पर अनूपपुर जिले में ही नर्मदा नदी पर कपिलधारा जलप्रपात भी स्थित है और ये जो सिन्हारा गुफाएं हैं यह अनूपपुर में ही स्थित है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर आपसे क्या पूछा जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है निम्नलिखित में कौन सा मध्य प्रदेश का प्राकृतिक क्षेत्र नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सेकंड, पश्चिमी पठार जो है यह मध्य प्रदेश के प्राकृतिक क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता है। इसके अतिरिक्त मध्य भारत का पठार, सतपुड़ा और मैकाल क्षेत्र, नर्मदा सोन पठार, नर्मदा सोन घाटी और साथ ही साथ बुंदेलखंड पठार और बघेलखंड पठार, ये जो है मध्य प्रदेश के प्राकृतिक क्षेत्र के अंतर्गत शामिल होते हैं। पश्चिमी पठार मध्य प्रदेश के अंतर्गत शामिल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है निम्नलिखित में से किस स्थान पर विंध्याचल थर्मल पावर स्टेशन स्थित है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और इसका राइट आंसर आपको बताना है। तो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों option number first Singrauli. Madhya Pradesh के सिंगरौली में विंध्याचल थर्मल पावर स्टेशन स्थित है। सिंगरौली को मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी भी कहा जाता है। सिंगरौली जो है मध्य प्रदेश का सबसे पूर्वी जिला है और यह मध्य प्रदेश का पचासवां जिला बना था, यह भी आप लोगों को याद रखना है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है इंदौर शहर में पानी की आपूर्ति का जो मुख्य स्रोत है वह कौन सी नदी है? नर्मदा, सरस्वती, खान या क्षिप्रा? तो इसका जो राइट आंसर है ना दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट नर्मदा नदी। इंदौर शहर में पानी की आपूर्ति का जो मुख्य स्रोत है वह नर्मदा नदी है। नर्मदा नदी का पानी ही पूरे इंदौर शहर में पहुंचाया जाता है। इंदौर शहर जो है यह खान नदी के किनारे स्थित है। इंदौर को मध्य प्रदेश की व्यवसायिक राजधानी भी कहा जाता है और इंदौर जिस खान नदी के किनारे स्थित है इस खान नदी में इंदौर शहर के पूरे सीवेज का पानी छोड़ा जाता है, इसलिए यह नदी का जो पानी है अब उपयोगी नहीं है। तो इंदौर शहर में जो पीने का पानी वो कहां से प्रोवाइड कराया जाता है? तो आपका आंसर होगा नर्मदा नदी से पहुंचाया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ यदि आप लोगों ने MPGK की 1250 प्लस बेस्ट MCQ की pdf फाइल अभी तक download नहीं की है तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करके download कर सकते हैं। और एमपी गवर्नमेंट के किसी भी एग्जाम्स के प्रीवियस ईयर पेपर या आने वाले 2023 के पेपर के लिए मॉडल सेट देखना है तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, जिससे आपकी प्रिपरेशन और बेहतर हो पाएगी और आप लोगों का भी सिलेक्शन हो पाएगा। जय हिंद दोस्तों।